Brock Lesnar WWE में वापस आ चुके हैं। wwe brock Lesnar को हर जगह से रिमूव कर रही थी, लेकिन wwe के जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर सुपरस्टार्स के ऑफिशियल सेक्शन के अंदर एक्टिव रेसलर्स के अंदर brock Lesnar फिर एक बार आ चुके हैं। देख सकते हो आप लोग wwe के वेबसाइट पर brock Lesnar हैं सुपरस्टार्स में। एंड अगर पहले brock Lesnar यहाँ से रिमूव हुए नहीं थे तो चलो ठीक बात है, लेकिन पहले हुए होंगे एंड then फिर brock Lesnar अब आए हैं तो ये अच्छी बात है। लेकिन जो भी हो, brock Lesnar एक तरफ wwe उनको हर जगह से हटा रही है गेम वगैरह में से, लेकिन अभी पॉल हेमन का जो इंडक्टी हुआ है हॉल ऑफ फेम में, उसके नेम के अंदर भी मेंशन है अपने Brock Lesnar. एंड फिर एक बार यहाँ पर है Brock Lesnar wwe के वेबसाइट पर, तो अच्छे ये पॉजिटिव साइंस है Brock Lesnar के लिए। एंड होप Brock Lesnar जल्दी से रिटर्न करे अपना। एंड आज न कल Brock Lesnar Brock Lesnar का रिटर्न डेफिनेटली होने वाला है wwe में। खैर Smackdown की बात करते हैं तो Smackdown की व्यूवरशिप की बात करते हैं तो the Rock, Roman Reigns, Seth Rollins, Cody Rhodes आए थे, तो व्यूवरशिप बढ़ी है पिछले हफ्ते के मुकाबले। Smackdown को रेटिंग मिली है two point two six eight million और sorry three six eight million viewers. ये कुछ Smackdown के नंबर हैं। एंड Smackdown की रेटिंग बढ़ी है। एंड जो ये मेन इवेंट का सेगमेंट हुआ था तो इस सेगमेंट को 1.7 मिलियन जो है व्यूवरशिप मिली है wwe को, व्यूज़ मिले हैं 10 घंटे के अंदर अंदर सारे सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर भी इसको अच्छे व्यूज़ मिले हैं। तो ये काफ़ी अच्छे नंबर्स वगैरह भी ड्रॉ कर रहे हैं। एंड ये भी काफ़ी कमाल की पिक्चर है जो सेथ रॉलिंस कल अपने गॉगल्स सन ग्लासेस पहन के आए थे, तो वो जब उन्होंने निकाले थे तो अपने जिमी ऊसो ने पहने थे, तो जिमी ऊसो अपने फ़नी कैरेक्टर के साथ जो है दिखाई दे रहे हैं। तो ये फ़िलहाल कुछ कमाल की चीज़ थी कल के Smackdown की। बात करते हैं हम लोग Summer Slam 2024 के Location की। तो Summer Slam 2024 इस साल का कहाँ पर होगा, इसकी सारी तैयारियां wwe ने करी है। वीडियो पैकेज सारी चीज़ें कंफर्म हो चुकी हैं। ये अपडेट आई है ज़ेरो न्यूज़ की ओर से। ज़ेरो न्यूज़ ने कहा है कि सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं एंड wwe जो है जल्दी Location अनाउंस करेगी। एंड बताया जा रहा है कि मे बी wwe हमें जो है रेसलमेनिया के अंदर जो Summer Slam इस साल का होगा उसकी Location अनाउंस करते हुए दिखाई देगी। वीडियो पैकेज रेडी है Location के साथ एंड रेसलमेनिया के दौरान wwe इसको रिवील करेगी। तो ये फिलहाल बातें हैं। एंड रूमर्ड Location आपको पता है क्लीवलैंड है, तो let's see क्या ये Location होती है, लेकिन रेसलमेनिया के अंदर हमें चीज़ें पता चलेगी। ये फिलहाल कुछ ज़ेरो न्यूज़ का कहना है। तो देखते हैं इस साल का रेसलमेनिया किस सिटी के अंदर होता है एंड क्या कमाल के मैचेस इस साल Summer Slam में हमें दिखाई देते हैं। खैर एक काफ़ी कमाल की पिक्चर आपको दिखानी है जो कि इस बार आज के UFC 299 इवेंट की, जहाँ पर देख सकते हो KSI है, Logan Paul है एंड है Mr.Beast. एंड ये तीनों जो है आज यूएफसी का इवेंट देखने गए थे। एंड अपने Logan Paul हर जगह पर अपनी जो है यूएस चैंपियनशिप को लेके जा रहे हैं एंड wwe को काफ़ी अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। साथ ही में Logan Paul KSI के साथ एंड Mr.Beast के साथ थे। तो ये फिलहाल कुछ कमाल के पिक्चर हैं। खैर बात करते हैं हम लोग randy Orton के बारे में। तो क्या randy Orton का RKO Ban करना चाहिए? वेल, ये ऐसे फिलहाल रिक्वेस्ट है या फिर कह लो ये ऐसा कहना है ग्रेसन वॉलर का। कल हमने देखा टैग टीम मैच के अंदर Grayson Waller and Austin Theory हार गए, उनको RKO में मिला, साथ ही में KSI को भी एक RKO जो है फोकस में खाना पड़ा कल Smackdown में। एंड इसी दौरान अपने जो है ग्रेसन वॉलर ट्वीट करते हैं एंड वो कहते हैं बैन दी RKO. एंड यहाँ पर KSI की Logan Paul ये फोटो है एंड उनका ये कहना है ग्रेसन वॉलर का कि RKO को बैन कर देना चाहिए। वेल, अब आपको क्या लगता है कि RKO को बैन करना चाहिए? डेफिनेटली भाई इतना तगड़ा कमाल का मूव है, इसको कैसे wwe बैन कर सकती है। एंड RKO जो कि एक लेजेंडरी कमाल का मूव है, जो कि डेफिनेटली बहुत बेस्ट मूव्स में से एक है एंड ये काफ़ी कमाल का है। randy Orton के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक भी है, लेकिन जो भी कहो RKO काफ़ी कमाल का आउटस्टैंडिंग फिनिशर है। आपके हिसाब से क्या जो RKO है इसको बैन करना चाहिए, बताना कमेंट में। एंड हाँ वेल कल जो है आपको दोपहर को एक काफ़ी कमाल की वीडियो चैनल पर दिखाई देगी, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड रहना, काफ़ी इंटरेस्टिंग वो वीडियो आने वाली है। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।